Hello guys, welcome back to YouTube channel electrical stuff for you. मैं हूं चंदन। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Unit के बारे में। आपने कई बार अक्सर सुना होगा कि जब भी बिजली का बिल आता है तो Unit के बारे में जरूर बात की जाती है कि कितने Unit जले, कितने Unit कंज्यूम किए, इसके बारे में आपने जरूर सुना होगा। तो आज के इस वीडियो में हम उसी के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले Unit किसके बराबर होता है? दोस्तों Unit होता है KWH के बराबर। इसमें KW है वो किलोवाट यानी कि किसी भी डिवाइस की power रेटिंग है, और जो H होता है वो R मतलब टाइम होता है। तो दोस्तों एक Unit एक KWH के बराबर होता है। तो इसको अगर हम दूसरी तरह से कहें तो हम ये भी बोल सकते हैं कि अगर कोई भी डिवाइस एक घंटे में एक किलोवाट power यूज करेगा तो वो एक Unit कंज्यूम कर लेगा। मतलब अगर कोई भी डिवाइस एक घंटे में एक किलोवाट power यूज करेगा तो वो एक Unit जला देगा। अब हम देखते हैं जैसे कि कोई भी डिवाइस हो, जैसे मान लीजिए बल्ब हो, फैन हो, एलईडी हो, इसकी कुछ ना कुछ power रेटिंग होती है। जैसे कि आपने बल्ब देखे होंगे, बल्ब 100 वाट का भी होता है, 60 वाट का भी होता है, ऐसे ही फैन 80 वाट का होता है, और जो नई एलईडी चली है ये 7 वाट, 18 वाट, ऐसे अलग-अलग रेटिंग की होती है। अब पहले बात करते हैं कि एक किलोवाट में कितने वाट होते हैं। ठीक है दोस्तों, तो एक किलोवाट में 1000 वाट होते हैं। इसे याद रखने का सिंपल तरीका है, जैसे आपको पता है कि एक किलोमीटर में 1000 मीटर होते हैं, सेम वैसे ही एक किलोवाट में 1000 वाट होते हैं। तो अगर हम इसे दूसरी तरह से देखें तो हम एक Unit को ऐसे भी लिख सकते हैं कि एक Unit में अगर हम एक किलोवाट को रिप्लेस कर दे 1000 वाट से 1000 वाट आर, तो मतलब एक Unit 1000 वाट आर के बराबर भी हो सकता है। अब हम आपको, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं जिससे आप इजीली समझ जाओगे। तो देखिए, मान लीजिए एक बल्ब है 100 वाट का, तो अगर हमने निकालना हो कि कोई भी बल्ब कितने घंटे चलेगा, जैसे 100 वाट का बल्ब है, इसे हम कितने घंटे चलाएं कि ये एक Unit जला दे, तो हम कैसे निकालेंगे। अब हमें पता है कि जो बल्ब है वो 100 वाट का है, उसकी power रेटिंग पता है, और हमें यह भी पता है एक Unit होता है 1000 वाट आर के बराबर। ठीक है दोस्तों, तो हम सीधे क्या करेंगे, टाइम निकालना है तो सीधे 1000 वाट आर डिवाइडेड बाय इसे 100 से डिवाइड कर देंगे, क्योंकि ये 100 वाट का बल्ब है ना, वाट से वाट कट जाएगा, और ये 100 से 100 मतलब H equal to ten hours. तो मतलब अगर हम एक 100 वाट का बल्ब 10 घंटे लगातार चलाएंगे तो वो एक Unit बिजली की खपत कर लेगा। हम वैसे भी देख सकते हैं, जैसे किलो वाट आर हमें पता है जो कि Unit के बराबर होता है, तो बल्ब है जो वो 100 वाट का है, तो यहाँ पर 100 लिखेंगे। अब हमने कितने घंटे चलाना है, 10 घंटे चलाना है। ठीक है दोस्तों, तो जो 100 है ये वाट है क्योंकि power है बल्ब की, और जो 10 है ये आर है टाइम की। ठीक है, तो ये हमारा बन गया 1000 बाट आर. ठीक है दोस्तों, डब्ल्यू है power रेटिंग है, एच है टाइम है, और हमें पता है जो हजार बाट आर है ये एक Unit के बराबर होता है। तो दोस्तों यहाँ से हमें पता लग गया कि एक सौ वाट का बल्ब अगर हम लगातार दस घंटे चलाते हैं तो वो एक Unit बिजली खपत कर लेगा। ठीक है दोस्तों, अब हम और एग्जांपल लेते हैं। जैसे मान लीजिए अपने घर का ही निकालना हो कि हमारे घर पर जैसे चार बल्ब लगे हों सौ वाट के, ठीक है जी, बल्ब है सौ वाट का, ये चार लगे हैं तो इसकी टोटल वाटेज हो जाएगी जो भी है power चार सौ वाट, सौ गुना चार, चार सौ वाट। ऐसे ही पंखे हैं, मान लीजिए ये भी घर पर चार लगे हैं तो इसकी टोटल power हो जाएगी आठ चौके बत्तीस, तीन सौ बीस वाट। और एलईडी है जो कि सात वाट की है, ये भी चार लगी हैं तो इसकी टोटल वाटेज होगी अट्ठाईस वाट। अब जो बल्ब है वो हम दिन में चौबीस घंटे में मान लीजिए शाम के टाइम ही चलाते हैं तो चार घंटे चलाते हैं, ठीक है। ऐसे ही पंखा है जो पूरी रात चलता है तो इसे आठ घंटे मान लेते हैं, और जो एलईडी है ये भी चार घंटे चलती है, तो इससे हमारा KWH निकल जाएगा। ठीक है दोस्तों, क्योंकि ये जो है ये डब्ल्यू आ गया मतलब power रेटिंग, और ये वाली है क्वांटिटी ये टाइम की है जो आर है। ठीक है दोस्तों, अब चार सौ गुना चार ये हमारे हो गए सोलह सौ, चार चौके सोलह सौ। अब ये डब्ल्यू एच बाट आर, क्योंकि ये जो रेटिंग है ये बाट में है इसलिए बाट आर लगा। अब ऐसे ही तीन सौ बीस गुना आठ, जीरो आठ दूनी सोलह, आठ तीन चौबीस एक पच्चीस, तो ये पंखों ने पच्चीस सौ साठ बाट आर बिजली की खपत की। ऐसे ही जो एलईडी है अट्ठाईस गुना चार, अट्ठाईस गुना चार, आठ चौके बत्तीस, चार दूनी आठ तीन ग्यारह, एक सौ बारह बाट आर बिजली की खपत की। अब हम इन तीनों को जोड़ लेते हैं, सोलह सौ, पच्चीस सौ साठ जमा एक सौ बारह सौ, एक सौ बारह सॉरी, तो ये हमारी आ गई दो छः एक सात, छः छः बारह, दो तीन चार, तो बयालीस सौ बहत्तर बाट आर. ठीक है दोस्तों, अब ये बाट आर में है, हमें इसे कन्वर्ट करना है किलो वाट आर में। तो हमें पता है जैसे कि एक किलो वाट में एक हजार वाट होते हैं, तो ऐसे ही एक वाट में कितने आ जाएंगे, एक बटा एक हजार किलो वाट। ठीक है दोस्तों, तो हम क्या करेंगे, इस बयालीस सौ बहत्तर को डिवाइड कर देंगे हजार से, तो बयालीस सौ बहत्तर भाग एक हजार, तो ये हमारा आ गया चार पॉइंट दो सात दो किलो वाट आर. अब ये था बाट आर और ये हो गया किलो वाट आर. तो हमें पता है जो एक Unit होता है वो हमारा एक किलो वाट आर के बराबर होता है। तो यहाँ पर Unit कितने हो गए, चार पॉइंट दो सात दो किलो वाट आवर। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हमारे घर पर चार सौ वाट के बल्ब हैं और चार हमारे अस्सी वाट के पंखे हैं और हमारे चार सात वाट की एलईडी हैं और उसे हम बल्ब और एलईडी को दिन में चार घंटे चलाते हैं और पंखों को दिन में आठ घंटे चलाते हैं, तो वो चौबीस घंटे में हमारी चार पॉइंट दो सात दो यूनिट की खपत करेगा। अब हम एक और आसान सा एग्जांपल लेते हैं जिससे आपको बिल्कुल ही क्लियर हो जाएगा। अब मान लीजिए कोई पानी की मोटर है, ठीक है दोस्तों, जो पानी की मोटर है वो हाई पावर रेटिंग की होती है, ठीक है। अब वो एक किलो वाट की हो, ठीक है। अब एक किलो वाट की है, पानी की मोटर ले लीजिए, जैसे हीटिंग रोड होगी जो पानी गर्म करने के लिए आप रोड यूज करते हो, ठीक है, वो भी ऐसे ही हजार वाट, दो हजार वाट, ऐसे अलग अलग रेटिंग की होती है। अब आपको पता है हजार वाट का मतलब है एक किलो वाट और दो हजार वाट का मतलब है दो किलो वाट। तो अगर ये हीटिंग रोड है एक किलो वाट की, तो अगर हम इसे एक घंटा चलाते हैं मान लीजिए, तो ये हमारा पावर हो गया, ये हमारी टाइम हो गया, ठीक है, जिसे एच और ये के डब्ल्यू, ठीक है दोस्तों। तो ये एक किलो वाट आवर आ गया। तो मतलब सिंपल सी बात है, अगर हम पानी गर्म करने वाली रोड को, जो कि एक किलो वाट मतलब एक हजार वाट की रोड है, उसे एक घंटा चलाएंगे तो वो एक घंटे में एक यूनिट जला देगी। ऐसे ही अगर कोई हीटिंग रोड दो हजार वाट की हो तो अगर हम उसे एक घंटा चलाएंगे तो एक घंटे में दो यूनिट की खपत कर लेगा, ठीक है दोस्तों। तो ऐसे यूनिट को निकाला जाता है। तो आई होप आपको समझ आया होगा यूनिट के बारे में। और अगर आपको ऐसी कोई भी क्वेरीज हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे ही और वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you guys.